नमस्कार स्वागत है आप सभी का सीनूस भारत में मैं हूँ आपके साथ जोती श्रवास्तफ वर्तमान समय में बड़ी संख्या में लोग मोटापा मदुमें इत्यादी समस्याओं से ग्रिसत हो रहे हैं इसका मुख्य कारण है कि हम आप इस भागदोर की जिंदगी में खुद के लिए समय नहीं निकाल पाते हैं जबकि अच्छे स्वास्त एवं निरोगी काया की कामना सभी करते हैं आज के दोर में खराब जीवन शेली और संतुलित भूजन लोगों को बीमार कर रहा है हमारी कुछ बुरी आदते हमारी लाइफस्टाइल को खराब कर देती है बेतर स्वास्ती के लिए जीवन शेली में बदलाव जरूरी है ये बदलाव कोई भी विकल्प याकारे हो सकता है संभव है कि ये बदलाव शुरुवात में बहुत प्रिभावी नहीं दिखे पर बात में अच्छी आदते हमारे स्वास्ती को बहतर बनाती है इसलिए हेल्दी लाइफ चाहते हैं तो अपनी जीवन शेली में बदलाव लाना होगा MSM Nutrition Wellness Center की संचालिका अडवुकेट मलिका श्रवास्तव एवम उनके पती अडवुकेट शिव मोहन श्रवास्तव ने समाज सेवा की रूप में लोगों को स्वास्त एवम फिट रखने के लिए जागरुकता अभियान चला रखा है और अब तक से अकड़ों लोगों के लाइफ स्टाइल में बदलाव कर एवम संतुले ताहार के जरिये लाभान वित किया है प्रते दिन सुबह अडवोकेट मलेका श्रवास्तव के सेंटर पर काफी लोग आते हैं और अपने शरीर वा स्वास्ते को लेकर जागरुक होते हैं एडवोकेट मलिका श्रवास्तव कहती हैं कि ये शरीर इश्वर का दिया हुआ वर्दान है इसकी देखभाल करना अपने शरीर से प्रेम करना स्वस्त रखना आप सब की जिम्यदारी है इतना ही नहीं सेंटर पर आगंतुकों को जागरू करने के साथ साथ लोगों की एवं वजन के आधार पर स्वास्ते पर पढ़ने वाले प्रभाव के बारे में बताया जाता है और उन्हें उसी अनुरूप संतुलित डाइट को लेकर जागरूग भी किया जाता है इसी क्रम में आगंतुकों को नाश्ते की रूप में पोशक तत्वों से भरपूर से भी निशल पिलाया जाता है तमाम लोगों ने बताया कि घराब लाइफस्टाइल में बदलाव एवं संतुले ताहार के जरिये वह तमाम शारीरिक समस्याओं से निजात भी पा चुके हैं कि जितने भी हमारे इसूस थे वो सब ठीक हो गए और यहां का वातावरान बहुत अच्छा लगता है मैं यहां क्लब में आने के लिए एक स्कूल ही बच्चों की तरह में एक्टिव रहती हूं और यहां आना मुझे बहुत अच्छा लगता है और धीरे-धीरे हमारे सारे ह खतम हो गए और फायदे ही हो रहे हैं इस सरी का हमारे बहुत साइदा हुआ हमारे सुस्ती रहती थी एक्टिविटी हो बोडी में आ गई और उर्जा भर गई और सीडिया चड़ने उताने में तकीफ हो थी थी ति वो हमारा ठीक हो गया तो मुझे बहुत अच्छा लगता ह है यहां न और हमारी डायविटी वो गएरे है वो भी गन्टोल हो रही है मुझे बहुत अच्छा लगता है मेरा नाम राम बिला सेर्ट एज हो गई हमारी सिस्ट सेमिंटी सिख्स गोटलों में हाथों में हर जोएंट में बहुत दढ़ होता था चल लेकर बहुत कष्डा ही लेकिन हमें पता चला तो हम स्रिवास्तों जी कहले से जहाँ आ गए और अब तक हमें तीन मेने हो गए हैं चार मेने करी बहुत बहुत हो गया है हम हर तरह के रोग से बिलकुल मुक्त हो चुके हैं कि मैं झालो मेरा नाम भगवान दिन है मैं पारा में रहता हूं और वह कुछ दिखकते थी तो मुझे किसी ने बताया है कलब में आया कलम में जब से आया तो हमारे सिर में जो बहुत पहले से दर्थ खुआ करता था धीमातिमा दिमाते वो खतम हो गया है और और वी तो इससे मुझे बहुत अच्छा लगता है इसलिए मैं यहां डेली आता हूं क्या करा जाता है यहां पर यहां पर थोड़ा एक्सरसाइज करा जाता है और उसी से सारे फैडिक होते हैं अद्वोकेट मलिका श्रवास्तव ने बताया कि वह पहले मोटापा सहित कई शारीरिक समस्याओं से ग्रसित थी और उनके पती डायबिटीज के चलते बहुत परिशान रहा करते थे आज लाब मिलने के बाद उन्होंने निर्णे लिया कि क्यों ना इस से छोटी बात के जरिये लोगों को जागरू कर लाब पहुंचाये जाए आईए देखते हैं स्वस्त एवं फिट रहकने के लिए एडवोकेट मलिका श्रवास्तव ने क्या कुछ कहा जब यहां पे गया पर उससे ज़्यादा वज़न आ गया था जब मैंने चिम छोड़ा तो जब यहां पे गया अपने क्लब में कोच के गाइडेंस में गया तो मुझे पता है मेरी लाइफ स्टाइल बग खरा गए जो चीज़ें सुधारी और आज जब अदस्त हूँ क्योंकि मैंने फॉर्म में अपना 20 kg healthy weight loss किया उसी के साथ साथ जब यह कॉम्मुनिटी देख तो बहुत अच्छा लगता है आज बहुत blessing पा रहे हैं क्योंकि यहां बहुत अच्छी चीज़ें हमारी body के according पता चलती है जहां मुझे आके मुझे अपने आपसे प्यार हो गया क्योंकि यह बहुत negativity थी मेरे पास क्योंकि मुझे बिलकुल नहीं अच्छा लगता था किसी का बोलना किसी का बात करना किसी का समझाना बहुत negative वाले feeling मेरे अंदर थी आज बहुत positive हो प्योंकि सुनती भी हो और बताने में भी बहुत अच्छा लगता है बहुत positive area में रह रही हूं लोगों को अच्छा अच्छा ग्यान बताने में अच्छा लगता है जिसे water retention होता है वाटर के बारे में बताना अच्छा लगता है, और बहुत सारी नौलेज पा रही है, क्यों कि अपने बारे में खुद से सोचा, पहले अपने आपसे प्यार करना सोच रुकिया, तभी आथ लोगों को उनके प्यार के बारे में बता सकते हैं, कि हर एक को अपने आपसे प्यार रहना है जितनी प्रभु ने आयू दिये इसे इंज्वाइ करके जाना है और बहुत अच्छा और मेरी पूरी फैमिली आज जब दस है सभी आज बहुत अच्छी अपनी लाइफ को जो भी एज है उसे बहुत अच्छी तो चार रूप में जीवन जी रहे हैं और बहुत लोग है और ना के उन्हें जब ज़ति उसको करना है बस क्या करने है अपनी लाइफ को थोड़ा सा प्ने सुचार रूप पर लाना है आपने टाइम फ्रेक्वेंसी को ध्यान रखना है अपने खान पीन पर ध्यान रखना है इसी तरीके से आप जिंदिगी पर स्वस्तिर हैं नूट्रेशन जो है हमारा बहुत बदस क्योंकि मेरी बॉड़ी की और्गेंस को सारी चीजों की जरुवत होती है जहां पर विटामिस, मिनरल, कैल्शियम, मैगनेशियम, जिंग, पुलेजिन, अंगिनत चीजें हैं जो आपको चाहिए बॉड़ी को और पर डे चाहिए यह मै हर्वल है तो क्या कह सकते हैं यह हर्वल ड्रिंग है यह एक नूट्रिशन है जो मेरी बॉड़ी की नीट को कम्पलीट करता है हम पर डे अपने आपको अक्टिव देने उड़जा देने के लिए कुछ न कुछ हमें लेना पड़ता है खाना भी खाना है क्योंकि हमें कैलोरी क्रिप्टी को भूल के पॉस्टिव एरिया में जाने का अपका मन करेगा अब बहुत अच्छा लगता है क्योंकि हम जो चीजे चाहिए अपने आप से अपने को वह हम सारी चीजें यहां पर प्राप्त करते हैं मिलती है हमें सारी चीजे अच्छे स्वास्त को लेकर लोगो क्यों ब्लैस्फुल हैं खुदीनी ब्लैस्फुल रहना है क्योंकि हम कॉविट की टाइम हम देख चुके हैं कि जिस तरीके से कोविड आया था आज हर बगल में इधर मैं सबसे उन से हम निगेटिव हो गया थे तो आज ऐसा करके हम अपने पूरे महले को अपने देश को कह पहले हमें अपनी इम्मुनिटी पर काम करना है अपनी बोडी और गेंस के लिए क्योंकि हम स्वस्त रहें हमारा जीवन अच्छा चले तो पहले हम उस पर चरूध्यान दोना है देश और दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहें सी नियूस भारत